Quickias, compose your dream.
Hello दोस्तों, कोई कैसे आपका स्वागत है। हमारे चैनल द्वारा लगातार जो है सारे सब्जेक्ट NCERT की सीरीज शुरू कर दी गई है। इस वीडियो में हमारे अतीत पार्ट वन क्लास सिक्स NCERT history के जो है दो चैप्टर को इसमें बताया गया है। ठीक है, फर्स्ट पार्ट मैंने पहले बता दिया, ये सेकंड पार्ट है। थर्ड और फोर्थ पार्ट में जो है आपको लगातार मिलता रहेगा। इसी तरह साइंस की NCERT भी जो है आपको बहुत जल्दी वीडियो मिलेगी। ठीक है, हमारे चौदह सारे सब्जेक्ट NCERT आपको पूरा पढ़ा दिया जाएगा, जिससे आपका बेसिक मजबूत हो। आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों को भी, और वीडियो को पूरा देखिएगा। बहुत अच्छे से मैंने चीज़ों को बताया है, चीज़ें आपको अच्छे से याद भी हो जाएंगी। ठीक है, हम लोग शुरू करते हैं लेसन की ओर। ठीक है, thank you. Class six NCERT history में जो है आरंभिक नगर, ये तीसरा चैप्टर है, आज हम इसके बारे में जानेंगे। और ये फर्स्ट पार्ट मैंने बना दिया था, सेकंड पार्ट ये चल रहा है। ठीक है, यहाँ पर सबसे पहले एक इंट्रोडक्शन दिया है, आप लोग इसको पढ़ लीजिएगा। यहाँ पे दिया है हड़प्पा की कहानी। हड़प्पा नगर की कहानी क्या है, उससे पहले जान लीजिएगा कि सबसे पहला नगर हड़प्पा ही खोजा गया था सिंधु घाटी सभ्यता में, इसीलिए सिंधु घाटी सभ्यता को हड़प्पा सभ्यता भी कहा जाता है। लेकिन सिंधु घाटी सभ्यता के एक नहीं छह नाम हैं। उन छह नामों को मैं यहाँ लिस्ट में एक साथ दे दे रहा हूँ। यहाँ ऐसे ही क्वेश्चन अगर आपसे पूछे जाए तो कोई भी नाम बदल करके आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है, तो आपको ये नाम पता होना चाहिए। इस सभ्यता का एक नाम है सिंधु सभ्यता, एक नाम है सिंधु सरस्वती की सभ्यता, एक नाम है इसका हड़प्पा सभ्यता, क्योंकि पहला नगर हड़प्पा खोजा गया था। इसका एक नाम है कांस्य युगीन सभ्यता, क्योंकि इस काल में जो है मानव ने जो है यहाँ इस काल के मानव ने तांबा और टीन दोनों को मिला करके एक नई धातु का विकास किया था जिसे कांसा कहा जाता है, तो इसीलिए इसे कांस्य युगीन सभ्यता कहते हैं। ठीक है, इसके अलावा इसे सैंधव सभ्यता भी कहा जाता है, क्योंकि सिंधु को सिंधी भाषा में सैंधव कहते हैं। और ये पहला नगरीय सभ्यता थी, इसीलिए इसे प्रथम नगरीय सभ्यता भी कहा जाता है। तो सिंधु घाटी सभ्यता को एक नहीं छह नामों से जाना जाता है, आपको ये पता होना चाहिए। अगर क्वेश्चन कभी अगर आ जाए और सिंधु घाटी सभ्यता के स्थान पर सिंधु सरस्वती सभ्यता दे दे, आरंभिक नगर दे दे, या प्रथम नगरीय सभ्यता दे दे, कांस्य युगीन सभ्यता का नाम दे दे, हड़प्पा सभ्यता का नाम दे दे, तो बात एक ही है, वो उसी सभ्यता के बारे में पूछ रहा है, केवल आपसे बात को घुमा फिरा करके। एग्जामिनर इसीलिए घुमा फिरा के बात करता है, जब कभी क्वेश्चन पूछा जाता है तो हमसे वो क्वेश्चन हाथ से निकल जाते हैं, इसीलिए हमें हड़प्पा सभ्यता के सभी नगरों की जानकारी होनी चाहिए। ठीक है, अब आते हैं हड़प्पा की कहानी, क्योंकि पहला नगर हड़प्पा खोजा गया था रावी नदी के किनारे। जब हड़प्पा खोजा गया तो उसकी पूरी कहानी बताई गई और हड़प्पा पहली बार खोजा गया, पहला नगर था ये, ठीक है। तो लिखा है, अक्सर पुरानी इमारत अपनी कहानी बताती हैं। लगभग 150 साल पहले जब पंजाब में पहली बार, याद रखना पंजाब ये पाकिस्तान वाले पंजाब की बात हो रही है, लेकिन उस समय देश जो है बटा नहीं था, 1921 की बात हो रही है, तो उस समय देश नहीं बटा हुआ था, ठीक है। तो उस समय पंजाब एक ही था, ठीक है। आज पंजाब दो है, तो पूर्वी पंजाब हमारे देश में है और पश्चिमी पंजाब पाकिस्तान में है। तो पंजाब में पहली बार रेलवे लाइन बिछाई जा रही थी, तो इस काम में जुटे इंजीनियरों को अचानक हड़प्पा पुरास्थल मिला जो आधुनिक पाकिस्तान में है। उन्होंने सोचा कि यह एक ऐसा खंडहर है जहाँ से अच्छी ईंटें मिलेंगी, क्योंकि रेलवे लाइन बिछाई जा रही थी, तो वहाँ पे जिसे रेलवे लाइन कहते हैं गिट्टी बिछाई जाती है, तो ये हुआ कि खंडहर है और वहाँ से ईंट निकाल करके और ला करके रेलवे लाइन पे बिछाया जाए। तो लिखा है, या सोचकर वह हड़प्पा के खंडहरों से हजारों ईंट उखाड़ ले गए, जिससे उन्होंने रेलवे लाइन बिछाई। इससे कई इमारतें पूरी तरह नष्ट हो गईं। कहने का मतलब यह है कि जब खंडहर से ईंटें निकाला जाने लगा तब मालूम चला इसका मतलब यहाँ कोई सभ्यता थी, क्योंकि वहाँ पे हड्डी मिलने लगी, मिट्टी के बर्तन मिलने लगे, तब वहाँ पर यह लगा कि नहीं यहाँ पे कोई सभ्यता थी और काम रोक दिया गया। तब 1921 में दयाराम साहनी ने हड़प्पा सभ्यता की खोज की थी, ठीक है। जॉन मार्शल उस समय निर्देशक थे आपके पुरातत्व विभाग के, ठीक है। उसके बाद लगभग 80 साल पहले पुरातत्वविदों ने इस स्थल को ढूंढा और तब पता चला कि यह खंडहर उपमहाद्वीप के सबसे पुराने शहरों में से एक है। चूंकि इस नगर की खोज सबसे पहले हुई थी, इसीलिए बाद में मिलने वाले इस तरह के सभी पुरास्थलों में जो इमारतें और चीजें मिली उन्हें हड़प्पा सभ्यता की इमारतें कहा गया। साफ-साफ यह लिखा है कि हड़प्पा का नाम क्यों पड़ा, हड़प्पा सभ्यता इसको क्यों कहते हैं, क्योंकि पहला नगर हड़प्पा ही खोजा गया था, इसीलिए इसका नाम हड़प्पा पड़ गया, ठीक है। आगे यह लिखा हुआ है जो है हड़प, इन शहरों का निर्माण लगभग 4700 साल पहले हुआ था, ठीक है। तो सबसे पहले हड़प्पा खोजा गया। हड़प्पा के इस सभ्यता के कितने नाम हैं सारा मैंने बता दिया है, इसको अच्छे से याद कर लेना। आगे लिखा है, प्राय पुरानी इमारतों को तोड़कर उनकी जगह नए भवन बनाए जाते हैं। क्या तुम्हें लगता है कि पुरानी इमारतों को सुरक्षित रखना चाहिए? बिल्कुल रखना चाहिए। इससे हमें अपने इतिहास, अपने देश के गौरव के बारे में पता चलता है। आज लाल किला हो, चाहे कुतुब मीनार हो, चाहे ताजमहल हो, इन्हें यह हमारे पुरानी इमारतें हैं और ये हमारे इतिहास को बताती हैं, इसलिए उन्हें सुरक्षित करना बहुत जरूरी है, ठीक है।
आगे बढ़ते हैं। लिखा है, इन नगरों की विशेषता क्या थी? किन नगरों की? तो हड़प्पा सभ्यता के नगरों की विशेषता क्या थी? लिखा है, इन नगरों में से कई को दो या उससे ज़्यादा हिस्सों में विभाजित किया गया था। प्रायः पश्चिमी भाग छोटा लेकिन ऊंचाई पर बना था, पूर्वी हिस्सा बड़ा लेकिन यह निचले हिस्से में था। इसका मतलब क्या है, ध्यान समझिएगा कि हड़प्पा सभ्यता दो भागों में विभाजित था। हड़प्पा सभ्यता के नगर दो भागों में विभाजित थे। जैसे मान लीजिए ये नगर है और नगर को दो भागों में बांटा गया था। यहाँ पे जो लिखा है पश्चिमी भाग, तो इसे पश्चिमी क्षेत्र कहते थे, और ये याद रखिएगा जो दूसरा भाग है वो पूर्वी क्षेत्र होता था। पश्चिमी क्षेत्र ऊंचा होता था और इसे हम दुर्ग नगर या किला नगर कहते थे, और जो पूर्वी क्षेत्र था इसे हम आवास क्षेत्र कहते थे। ठीक है, ये आवास क्षेत्र होता था। दूसरी तरफ जो मानव निवास होता था वो पूर्वी क्षेत्र में होता था और पश्चिमी क्षेत्र में दुर्ग बने होते थे, केवल राजा रहते थे, प्रशासनिक अधिकारी रहते थे। और इस क्षेत्र को ऊंचा इसलिए बनाया जाता था क्योंकि इस क्षेत्र में जब पश्चिम से लू चलती थी, गर्म हवाएं, तो लू जो है इस चक्र जो है क्या करता था, ये जो किला है उस चक, लू को और चक्रवात को रोक लेता था, तो पूर्वी नगर सुरक्षित बचा रहता था। इसीलिए पश्चिमी भाग में दुर्ग और पूर्वी भाग में आवास बनाए जाते थे। कहाँ पर? हड़प्पा सभ्यता के ये लगभग सभी नगरों की विशेषता है। लेकिन एक धौलावीरा नगर था जो तीन भागों में विभाजित था, आपका पश्चिमी, मध्य और पूर्वी क्षेत्र। ठीक है, क्योंकि पश्चिमी क्षेत्र में राजा रहते थे, पूर्वी जो बीच वाला था मध्य भाग, यहाँ अधिकारी और पुरोहित रहते थे और पूर्वी क्षेत्र में आम आदमी रहते थे। तो धौलावीरा एकमात्र ऐसा नगर है जो गुजरात में है, जो तीन भागों में विभाजित था, बाकी सारे नगर दो भागों में विभाजित थे, जिसके बारे में यहाँ बताया गया और जिसके बारे में मैंने आपको बता दिया है। ठीक है, लिखा है ऊंचाई वाले भाग को पुरातत्वविदों ने दुर्ग नगर कहा, अभी मैंने आपसे बताया, और निचले हिस्सों को निचला नगर कहा गया। दोनों हिस्सों की चार दीवारें पक्की ईंटों की बनी थी। इसकी ईंटें इतनी अच्छी पकी थी कि हजारों सालों बाद आज तक उनकी दीवारें खड़ी रही हैं। मतलब आज भी हमें उनकी दीवारें मिल रही हैं, इसका मतलब उनकी तकनीक कुछ हमसे अलग रही है। दीवार बनाने के लिए ईंटों की चिनाई जो है इस तरह करते थे जिससे कि दीवारें खूब मजबूत रहें। ठीक है, इसका मतलब है कि उनकी तकनीक बहुत अच्छी थी। आगे दिया है, कुछ नगरों के नगर दुर्ग में कुछ खास इमारतें बनाई गई थी। मिसाल के तौर पर मोहनजोदाड़ो में खास तालाब बनाया गया था जिसे हम स्नानागार कहते हैं। ठीक है, इसे पुरातत्वविदों ने नाम क्या दिया है? महान स्नानागार। ठीक है, तो पूछा जाएगा आपसे कि महान स्नानागार कहाँ पाया गया है, तो ये मोहनजोदाड़ो में पाया गया है। तो इससे यह तथ्य निकलता है कि यहाँ के लोग जल पूजा भी करते थे। ठीक है, इस तालाब को बनाने में ईंट और प्लास्टर का इस्तेमाल किया गया था। इसमें पानी की जो है रिसाव रोकने के लिए प्लास्टर के ऊपर चारकोल की परत चढ़ाई गई थी। अब आप समझ सकते हैं कि कितनी पुरानी सभ्यता और कितने नए तकनीक का इस्तेमाल करके इन लोगों ने काम किया है। इस सरोवर में दो तरफ से उतरने के लिए सीढ़ियां बनाई गई थी और चारों ओर जो है कमरे बनाए गए थे जिसमें भरने के लिए पानी कुएं से निकाला जाता था। उपयोग के बाद उसे खाली कर दिया जाता था। शायद यहाँ विशिष्ट नागरिक विशेष अवसरों पर स्नान किया करते थे। तो स्नान करते थे, इसका मतलब है विशिष्ट समय में, किसी पर्व के समय में, इसका मतलब यहाँ जल पूजा होती थी। ठीक है, आगे यहाँ लिखा है कालीबंगा, ये गुज यह कहाँ पर? राजस्थान में है। लोथल कहाँ है? तो ये आपका कहाँ है? तो ये आपका गुजरात में है। ठीक है, जैसे अन्य नगरों में अग्नि कुंड पाए गए हैं। अब आपसे क्वेश्चन पूछा गया है, कितनी बार पूछा गया है कि अग्नि कुंड कहाँ पाए गए हैं, तो ये कालीबंगा में और लोथल में पाए गए हैं, जहां संभवतः यज्ञ किए जाते थे होंगे। हड़प्पा, मोहनजोदाड़ो, लोथल जैसे कुछ नगरों में बड़े बड़े भंडार गृह भी थे, जहां पर सामान को रिजर्व के रूप में आपदा के लिए रखा जाता था। ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो एक मैप यहाँ बनाया गया है, इसको समझना है। ये नगर आधुनिक पाकिस्तान के पंजाब और सिंध प्रांतों, भारत के गुजरात, राजस्थान, हरियाणा, पंजाब प्रांतों में मिले हैं। इन सभी स्थलों से पुरातत्वविदों को अनोखी वस्तुएं मिली हैं, जैसे मिट्टी के लाल बर्तन जिन पर काले रंग के चित्र बने थे, पत्थर के बाट, मोहरे, मन के ता, तांबे के उपकरण, पत्थर के लंबे ब्लेड आदि। इसका मतलब है कि नगरों की विशेषताओं को हमें जानना होगा। यहाँ पे लिखा है उपमहाद्वीप के आरंभिक नगर, तो उपमहाद्वीप पे पाकिस्तान भी आता है और इंडिया भी आता है, इसीलिए यहाँ उपमहानगर लिखा गया है। आप यहाँ देख सकते हैं गुजरात में धौलावीरा, सुरकोटदा और लोथल है। जब आप किताब पढ़ते हैं कभी तो मैप नहीं देखते हैं। History में जब आप मैप नहीं देखते हैं तो चीज़ें आपको उस समय तो याद रहती हैं, लेकिन बाद में याद नहीं रहती हैं। इसीलिए History को भी मैप के थ्रू पढ़ा जाता है। History को याद नहीं, History को समझने की ज़रूरत है। और जिस दिन History आप समझ जाएंगे उस दिन आपको History कभी भूलेगा नहीं। इसीलिए हमें मैप के थ्रू पढ़ने की आवश्यकता होती है। ठीक है, चाहूदड़ो कहाँ है? तो ये पाकिस्तान के सिंध प्रांत में है। मोहनजोदाड़ो कहाँ है? ये भी वहीं पर पाकिस्तान के सिंध प्रांत में है। सुतकांगे, सुतकांगोह जो है को कहाँ पर है? ये आपका बलूचिस्तान पाकिस्तान में है। इसके अलावा आपके जो है आप देख सकते हैं कालीबंगा राजस्थान में है, राखी गढ़ी गुजरात में है, हड़प्पा रावी नदी किनारे पंजाब के पाकिस्तान वाले क्षेत्र में है। इसके बाद देखिए रावी है, चेनाब है, झेलम है और ये सिंधु नदी है। और याद रखना इसी क्षेत्र में यह हड़प्पा सभ्यता का विकास हुआ था। इसी को हड़प्पा सभ्यता, सिंधु घाटी की सभ्यता, प्रथम नगरीय सभ्यता, इसी को जो है क्या कहते हैं, सैंधव सभ्यता, इसी को सिंधु सरस्वती सभ्यता, इन छह नामों से इसको जाना जाता है। इसी क्षेत्र में इस सभ्यता का विकास हुआ है। तो इसकी मुख्य नदी कौन थी? सिंधु नदी थी और इसमें यहाँ से एक नदी सरस्वती नदी आके मिलती थी, इसीलिए इसे सिंधु और सरस्वती सभ्यता के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, और सारे नगर जो है सिंधु और सरस्वती की सभ्यता के घाटी में ही पाए गए हैं, इसीलिए इसे सिंधु घाटी सभ्यता भी कहा जाता है। तो इस मैप के थ्रू आप समझ सकते हैं कि सिंधु घाटी सभ्यता का विस्तार कहाँ से कहाँ तक था। इसके बाद आगे मैं बताऊंगा, अब इसमें और चैप्टर में आएगा आगे कि सिंधु घाटी सभ्यता का विस्तार कैसे हुआ, कहाँ से सभ्यता आगे बढ़ी और कैसे इसका विनाश हुआ है। तो याद रखना ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। इसमें कुछ नगरों के बारे में बताया गया है मैप के थ्रू, इसलिए इस मैप को बिल्कुल दिमाग में बैठाने की जरूरत है। हम लोग क्या करते हैं, इतिहास को केवल एक सब्जेक्ट रूप में पढ़ करके कोरम पूरा करते हैं। कोरम नहीं पूरा करना है, हमें बेसिक जानकारी इकट्ठा करनी है जिससे हमारा जो है, और मैप के थ्रू पढ़ना है जिससे हमें चीज़ें अच्छे से याद हो जाएं। आप ये देख सकते हैं महान स्नानागार, ये मोहनजोदाड़ो में पाया गया है। आप देख सकते हैं इस पे यहाँ से उतरने के लिए सीढ़ियाँ हैं और इधर से उतरने के लिए सीढ़ियाँ हैं। आपके जो है बिहार में, उत्तर प्रदेश में, भारत के अलग अलग क्षेत्रों में देखा होगा कुंड पाए जाते हैं, स्नान कुंड। तो स्नान कुंड वही स्नान कुंड है, उस समय भी स्नान कुंड बनते थे। और आप देख सकते हैं ये ये नालियाँ बनी हैं और इन्हीं नालियों के माध्यम से पानी जो है इसमें आके गिरता था। इसका मतलब है ये अनुमान लगाया गया कि सिंधु का पानी इसमें लाया जाता था और यहाँ पे लोग नहाते थे और यहाँ के लोग जल पूजा भी करते थे। इसका मतलब यह हुआ। और हमारे यहाँ देखिए, चाहे वो किसी कोई भी त्यौहार हो, चाहे वो आपका छठ हो, चाहे जो है आपका कोई और त्यौहार हो, जल पूजा हमारे यहाँ करने का कॉन्सेप्ट है। तो उस समय भी लोग जल, इसका मतलब है कि जल पूजा किया करते थे। तो ये आप इसको देख करके समझ सकते हैं कि उस काल के लोग कितनी जो है समझदारी और बुद्धिमानी पूर्वक हर चीज़ का निर्माण करते थे। और ये इतना मजबूत नहीं होता तो आज जो है ये सब जो है ये ये हमें दिखाई नहीं पड़ता, ये हमें पता भी नहीं चलता। आप देख सकते हैं कितने डिजाइन से चीज़ों को, एक एक चीज़ को कैसे बनाया गया है। आज भी ऐसे बनाया जाता है, लेकिन आज के बनाए घर नष्ट हो जाते हैं। लेकिन ये सभ्यता लगभग तीन हज़ार ईसा पूर्व से लेकर के आज दो हज़ार तेईस चल रहा है, लगभग पाँच हज़ार जो है ईस्वी के बीच में भी ये सभ्यता के अवशेष आज भी उसी रूप में बने हैं। इसका मतलब है कि उस समय तकनीक कुछ अलग रही होगी, वो तकनीक से आज हम परिचित नहीं हैं। ठीक है, तो आप लोग जो है इस महान स्नानागार के बारे में जान गए होंगे। इतना बताने के पीछे कारण यही है कि जिससे आपके दिमाग में यह बात बैठ जाए कि महान स्नानागार कहाँ पाया गया है, तो मोहनजोदाड़ो में पाया गया। ठीक है, आप यहाँ एक चीज़ और देख सकते हैं पहले मैप में कितने अच्छे से एनसीईआरटी में चीज़ों को बताया गया कि हड़प्पा के नगरों में ईंटों की चिनाई, आप देख सकते हैं कि ईंट कैसे जोड़े गए हैं और आज देखिए उसी डिजाइन में आज भी जोड़े जाते हैं। आप देख सकते हैं ये आज भी घर ऐसे ही बनते हैं। और उस समय देखो सीढ़ी बनाने का कॉन्सेप्ट था, ठीक है, इसका मतलब उस समय के लोग भी और आधुनिक थे, इसीलिए इसे प्रथम नगरीय सभ्यता भी कहा जाता है भारत में, ठीक है। तो आप देख सकते हैं ईंट कितने पक्के ईंट बने थे कि आज उन ईंटों में खराबी नहीं आई है, पाँच हजार साल हो गया है, फिर भी जो है इस सभ्यता को नष्ट नहीं देखा गया है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं हम लोग हड़प्पा सभ्यता के बारे में और जानकारी लेते हैं। भवन, नाले और सड़कें कैसे बनती थी। तो आपको पहले मैं एक मैप बना के बता देता हूँ कि हड़प्पा सभ्यता के नगर कैसे बनते थे। आप यहाँ देख सकते हैं ये, ये ग्रिड प्रणाली नगर बनते थे ऐसे, ठीक है। समकोण पर काटती हुई सड़कें बनती थी। आगे भी देखो सब चीजें वहां बताया जाएगा, ठीक है। समकोण पर काटती हुई सड़कें बनती थी, सड़कों के किनारे नालियों की व्यवस्था होती थी, ठीक है। सड़कों के किनारे नालियों की व्यवस्था होती थी और हड़प्पा सभ्यता में नगर जो है सड़कों के किनारे बनते थे और बिल्कुल एक कलर के एक सीध में बनाए जाते थे। ऐसे सारे नगर ऐसे ही बनते थे सड़कों के किनारे, और सड़क चौक चौकोर समकोण पर काटती हुई सड़कें बनाई जाती थी। इसी को ग्रीड प्रणाली कहते हैं। आज भुवनेश्वर, चंडीगढ़ जैसे नगर ऐसे ही बसाए गए हैं, ठीक है। अब आप कल्पना कर सकते हो कि हड़प्पा सभ्यता में नगर कैसे बने हैं। तो आप देख सकते हैं कि समकोण पर काटती हुई सड़कें हैं, ठीक है। और क्या है, यहाँ पर पक्की नालियां हैं, कूड़ेदान की व्यवस्था है। और यहाँ के लोग क्या करते थे, तो यहाँ के लोग जो है मकान बनाते थे और घर के दरवाजे सड़क की ओर नहीं खुलते खुलते थे, बल्कि पीछे की ओर खुलते थे, जिससे घर में गंदगी ना जाने पाए, धूल ना जाने पाए। अब आप समझ सकते हो कि हड़प्पा सभ्यता के लोग नाली बनाना, नालियों को ढकना, कूड़ेदान बनाना, ये सब जानते थे। और आज 2023 में हमारे देश के नेता, हमारे देश के लोगों ने हड़प्पा सभ्यता से भी कुछ नहीं सीखा कि आज हमारे देश में जो है नाली सड़क किनारे अच्छे से बना सके, उसकी सफाई कर सके, कूड़ेदान की व्यवस्था कर सके। तो हमने हड़प्पा सभ्यता से भी कुछ नहीं सीखा है, आप ये समझ सकते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग। इन नगरों के घर आमतौर पर एक या दो मंजिले होते थे। घर के आंगन के चारों तरफ कमरे बनाए जाते थे, आज भी बनाए जाते हैं। अधिकांश घरों में एक अलग स्नान घर होता था, जिसे हम जो है बाथरूम कह सकते हैं, ठीक है। और कुछ घरों में कुएं भी होते थे, ठीक है, पानी पीने के लिए। कई नगरों में कई नगरों में ढके हुए नाले थे, उन्हें सावधानी से सीधी लाइन में बनाया जाता था। आप समझ सकते हैं कि वहां उस समय नालियां और उन्हें ढकने की व्यवस्था थी, ठीक है।
हर नाली में हल्की ढला, ढलान होती थी ताकि पानी आसानी से बह सके। अक्सर घरों की जो नालियों को सड़कों के नालियों से जोड़ा गया था, जैसे आज भी जोड़ा जाता है कहीं कहीं पर, जो बाद में बड़े नालों में मिल जाती थी और नालों के ढके होने के कारण उनमें जगह जगह पर मेन होल बनाए गए थे, जिनके ज़रिए उनकी देखभाल और सफ़ाई की जा सके। आज भी देखिए तो आप समझ सकते हैं कि हड़प्पा के लोग इतना सोचते थे, आज हम नहीं सोच पा रहे हैं, ठीक है? घर, नाले, सड़कों का निर्माण योजनाबद्ध तरीके से एक साथ ही किया जाता था। एक साथ अगर नहीं करेंगे तो अच्छे से नहीं बन पाएगा। जैसे जब घर बनाते थे तभी नाली और तभी सड़कों का निर्माण करते थे और सड़कों का जब निर्माण करते थे तो उस समय नाली बना देते थे कि जिससे बाद में सड़क की खुदाई ना करनी पड़े। और आज क्या होता है? आज हमारे यहाँ सड़क पहले बन जाती है, बाद में सड़क खोद करके उसमें पाइपलाइन डाली जाती है, फिर इसके बाद टेलीफोन का तार डाला जाता है कुछ दो साल के बाद, फिर क्या होता है, फिर गैस का पाइपलाइन पड़ती है, तो सड़क का सत्यानाश कर देते हैं क्योंकि हमारे यहाँ भ्रष्टाचार बहुत ज़्यादा है। इन लोगों ने हड़प्पा से भी नहीं सीखा, इतिहास से भी नहीं सीखा कि हमें अपने नगरों का विकास कैसे करना चाहिए। चाहे यूपी हो चाहे बिहार हो, कहीं भी आप किसी भी नगर में चले जाइए, सबसे पहले स्वागत गंदगी से होता है। हमारे यहाँ आप जो है निष्पक्ष, एक निष्पक्ष रूप से देखा जाए तो किसी भी नगर की सफ़ाई बहुत अच्छी नहीं है, ठीक है। लेकिन फिर भी जो है हम लोगों ने हड़प्पा सभ्यता से कुछ भी नहीं सीखा है। यहाँ लिखा है, यहाँ पर वर्णित घरों और पिछले अध्याय में वर्णित घरों में कुछ अंतर आप दिखाई दिया होगा। जाहिर सी बात है, यहाँ पक्के सड़कें हैं और जब हम पाषाण काल पढ़ रहे थे तो वहाँ पे जो है कि लोग क्या करते थे, पत्थरों के घर बना के रहते थे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आप ये देख सकते हैं कि कितने अच्छे तरीके से जो है ईंटों को सजाया गया है, दीवार बनाई गई है। आप ये आसानी से इस मैप को समझ सकते हैं। और घरों में कुएँ बनाए जाते थे पानी पीने के लिए। तो यहाँ पे क्या लिखा है पहले मैं पढ़ देता हूँ। यहाँ लिखा है, सबसे ऊपर मोहनजोदाड़ो की एक सड़क और उसमें बना नाला, ठीक है। ऊपर एक कुआँ, बाईं ओर नीचे हड़प्पा की दो मोहरें बनी हैं, ठीक है, दो मोहरें हैं, बताता हूँ मैं। तो सबसे पहले क्या बना है आप देख सकते हैं, हड़प्पा सभ्यता की एक सड़क के बारे में बताया गया है। इस हड़प्पा सभ्यता की सड़क थी और देखिए दोनों तरफ नालियों की व्यवस्था और बीच में भी नाली की व्यवस्था थी, ये सड़कें थी, ठीक है। तो आप समझ सकते हैं कि उसमें पक्की सड़कें बनाई जाती थी। घरों के अंदर कुएँ बनाए जाते थे पानी पानी पीने के लिए, ठीक है। और यहाँ देख सकते हैं कि हड़प्पा सभ्यता में दो मोहरें पाई गई हैं, ठीक है। ये मोहर आप देख सकते हैं, इस पर एक सींग वाला पशु बना हुआ है और हड़प्पा सभ्यता का सबसे प्रमुख पशु यही था, एक सींग वाला पशु। इसका कोई नाम नहीं दिया गया है, बस यही नाम दिया गया है, एक सींग वाला पशु। दूसरा, जो ये लिपि लिखी गई है, इस लिपि को आज तक किसी ने पढ़ा नहीं है। अभी तक हमें हड़प्पा सभ्यता की लिपि को पढ़ने में हम असफल रहे हैं, ठीक है। अगर इसको पढ़ लिया जाए तो ये मालूम चल जाएगा कि इसका क्या उद्देश्य है, ये क्यों बनाया गया है, ठीक है। तो इसका मतलब है कि उस काल के लोग चित्रकला, मूर्ति कला बनाने में भी निपुण थे और इस लिपि को अभी तक पढ़ा नहीं गया। आप लोग पढ़ लेंगे तो आपका नाम इतिहास में दर्ज हो जाएगा। यहाँ देखिए छोटे-छोटे खिलौने बनाए गए हैं, ऐसे ही खिलौने उस समय बनते थे। अब आप देख सकते हैं खिलौने जब बनाए जाते थे तो उनकी आँख को कैसे बनाते थे, तो अलग से मिट्टी को यहाँ पर लगा देते थे ऐसे, देखिए, ठीक है। सींग बनाते थे तो अलग से सींग को लगा दिया जाता था ऐसे, मुंह बनाते थे मुंह को ऐसे। तो ये मिट्टी के मूर्तियां बनाई गई हैं, खिलौने बनाए गए हैं खेलने के लिए। देखो यहाँ लिखा हुआ है जो है पक्की मिट्टी के खिलौने हैं ये। तो इसका मतलब है कि उस काल के लोग इन जानवरों से क्या रहे हैं, परिचित रहे हैं, तभी तो इनका चित्र बनाया गया है, ठीक है। यहाँ लिखा है नगरीय जीवन, हड़प्पा सभ्यता का नगरीय जीवन कैसा था। तो हड़प्पा के नगरों में बड़ी हलचल रहा करती थी। यहाँ पर ऐसे लोग रहते थे जो नगर की खास इमारतें बनाने की योजना में जुटे रहते थे। ये संभवतः यहाँ के शासक थे। यहाँ भी संभवतः कि ये शासक लोगों को भोज भेजकर दूर दूर से धातु, मूल्यभूत, मूल्यवान पत्थर और अन्य उपयोगी चीजें मंगवाते थे। शायद शासक लोग खूबसूरत मनकों और सोने चांदी के बने आभूषणों जैसे कीमती चीजों को अपने पास रखते थे। आज भी लोग ऐसे करते हैं। इन नगरों में लिपिक भी होते थे जो मोहरों को, मोहरों पर लिखते थे। तो जो हमने अभी बताया ना, वो लिखते थे, उन्हीं को हम लिपिक कहते थे, ठीक है। और शायद इन चीजों पर भी लिखते होंगे जो बच नहीं पाई हैं, ठीक है। आगे लिखा है, इसके अलावा नगरों में शिल्पकार स्त्री पुरुष भी रहते थे जो अपने घरों या किसी उद्योग स्थल पर तरह तरह की चीजें बनाते होंगे। लोग लंबी यात्राएं भी करते थे और वहां से उपयोगी वस्तुएं लाते थे और साथ ही जो है सुंदर देशों की किस्से कहानियां भी लाते थे कि वहां दुनिया में दूसरे देशों में दूसरे सभ्यताओं में क्या हो रहा है। तो मिट्टी के बने खिलौने भी मिले हैं जिनसे बच्चे खेलते होंगे, ठीक है। यहाँ लिखा हुआ है नगर में रहने वाले लोगों की एक सूची बनाओ, ठीक है। क्या इनमें से कुछ ऐसे लोग हैं जो मेहरगढ़ जैसे गांवों में रहते थे, ठीक है। तो वहां भी लोग ऐसे ही जीते थे जैसे आज हमारे यहाँ लोग रहते हैं। अब बात हम लोग नगर और नए शिल्प की करें अगर, तो उस समय शिल्प का कला कैसी थी, उस समय कौन-कौन से गहने बनते थे, औजार बनते थे, बर्तन बनते थे, उनके बारे में बताया गया है और किन-किन धातुओं द्वारा बनाए जाते थे। यहाँ साफ-साफ लिखा है, आओ आ, आओ अब कुछ ऐसी चीजों के बारे में अध्ययन करें जो हड़प्पा के नगरों से प्राप्त हुई हैं, जो वहां की खुदाई में प्राप्त हुई हैं। पुरातत्वविदों को जो चीजें प्राप्त मिली हैं उनमें अधिकतर पत्थर, शंख, तांबे, कांस्य, सोने और चांदी जैसी धातुएँ जो है बनाई गई थी। इसका मतलब है कि इस काल में लोग सोने से परिचित थे, चांदी से भी थे। कांसा मतलब एक नई धातु बनाया था, तांबा और टीन को मिला करके, तांबा और शंख और जो है पत्थर, इन सब का उपयोग करके यहाँ इन लोगों ने बहुत सारे आभूषणों का निर्माण किया, औजारों का निर्माण किया। यहाँ लिखा हुआ है, तांबा, तांबे और कांसे से औजार, हथियार, गहने, बर्तन बनाए जाते थे। सोने और चांदी से गहने और बर्तन भी बनते थे। यहाँ पर यहाँ मिली सबसे आकर्षक वस्तुओं में मनके, बाट और फलक हैं। आप ये देख सकते हैं, इन सब चीज़ों को यहाँ दिखाया गया है। यहाँ लिखा क्या है, ऊपर पत्थर के बाट देखो। जैसे आज हमारे यहाँ बाट होते हैं ना, तो उस समय ऐसे ही बाट थे नाप तोल के लिए। कितने ध्यान से और उपयुक्त तरीके से इन बाटों को बनाया गया है। इन्हें इन्हें चट पत्थर से बनाया गया है। इन्हें शायद बहुमूल्य पत्थर और धातुओं को तोलने के लिए बनाया गया होगा। आगे है, मध्य में बाएँ पत्थर के धारदार फलक पाए गए हैं, आप ये देख सकते हैं। और नीचे कढ़ाईदार वस्त्र, एक महत्वपूर्ण व्यक्ति की पत्थर से बनी मूर्ति जो मोहनजोदाड़ो से मिली है, इसमें उसे कढ़ाईदार वस्त्र पहने दिखाया गया है। ये आप देख सकते हैं। अब सबके बारे में हम एक बार आपको बता देते हैं, ठीक है। आप देख सकते हैं ये आपका बाट है। उस समय बाट का इस्तेमाल होता था। उस समय जो मनके बनते थे उन्हें आभूषण कहते थे और ये पत्थर के फलक हैं, इनका उपयोग किसी न किसी चीज में किया जाता था। आप यहाँ देखिए, इसे योगी की मूर्ति नाम दिया गया है। आप देखिए कि उस समय के लोग फैशन को भी जानते थे। देखिए दाढ़ी कितने जो है तरीके से सेट की गई है, आप ये देख सकते हैं, ठीक है, अच्छे से। दूसरा, इस इसने इसका जो हाथ था वो टूट गया है क्योंकि खुदाई के दौरान, लेकिन देखिए उसके ऊपर एक साल, एक वस्त्र पहने दिखाया गया है जिसमें तीन फूल बने हैं। आज भी ऐसे ही साल जो है महिलाओं के लिए और पुरुषों के लिए बनाए जाते हैं। मार्केट में देखा होगा आपने, अपने घरों में देखा होगा, पर्दे देखा होगा, उन पे इसी तरह की डिजाइन बनाई गई है। इसका मतलब उस काल के लोग डिजाइन बनाना भी जानते थे। उस काल के लोग ये शिल्प से, और ये डिजाइन बनाया कहाँ गया है, पत्थर पे बनाया गया है, एक ही पत्थर पर। आप देख सकते हैं इसके चेहरे को देखिए, इसके ओठ को देखिए, इसकी आँखों को देखिए, इसके कान को देखिए, और एक ही पत्थर पे बाल को भी दिखाया गया है और साथ में जो है साल ओढ़े जो है इस योगी की मूर्ति भी दिखाई गई है। इसका मतलब उस काल के लोग उच्च कला के जानकार थे, ठीक है। लिखा है हड़प्पा सभ्यता के लोग पत्थर की जो है पत्थर की मोहरें बनाते थे। इन आयताकार जो है मोहरों पर सामान्यतः जानवरों के चित्र मिलते हैं। हड़प्पा सभ्यता के लोग काले रंग के डिजाइन किए हुए खूबसूरत लाल मिट्टी के बर्तन भी बनाते थे। आगे वहां मिलेगा भी देखने को, ठीक है।
आगे बढ़ते हैं। आगे लिखा है, इनमें से अधिकांश वस्तुओं का निर्माण विशेषज्ञों ने किया था। ठीक है, विशेषज्ञ उसे कहते हैं जो किसी खास चीज को बनाने के लिए खास प्रशिक्षण लेता है, जैसे पत्थर तराशना, मनके चमकाना या फिर मोहरों पर पच्चीकारी करना। पच्चीकारी मतलब कढ़ाई का काम करना। ठीक है, मूर्ति का चेहरा कितने आकर्षक तरीके से बनाया गया, जो मैंने अभी आपको वर्णन किया है, उसकी दाढ़ी कितनी अच्छे से तरह से दर्शाई गई है, यह किसी विशेषज्ञ मूर्तिकार का ही काम हो सकता है। इसका मतलब उस समय शिल्प कला का भी प्रचलन था। यहाँ लिखा है, हर व्यक्ति विशेषज्ञ नहीं हो सकता। हमें यह पता नहीं है कि क्या सिर्फ पुरुष ही ऐसे कामों में प्रशिक्षित हासिल करते थे या फिर केवल महिलाएं ही। शायद कुछ महिलाएं और कुछ पुरुष दोनों रहे होंगे, क्योंकि हड़प्पा सभ्यता की लिपि के बारे में हमें जानकारी नहीं मिली है। ठीक है, आगे यहाँ लिखा हुआ है फेस क्या होता है, तो लिखा है पत्थर और शंख प्राकृतिक तौर पर पाए जाते थे, लेकिन फेस जो कृत्रिम रूप से तैयार किया जाता था, बालू या स्फटिक पत्थरों के चूर्ण को गोल में, गोंद में मिला करके उसमें जो उनसे वस्तुएं बनाई जाती थी, उसके बाद उन वस्तुओं पर एक चिकनी परत चढ़ाई जाती थी। ये जो है इसी को दिखाया गया है। ठीक है, इस चिकनी परत के रंग प्राय नीले या हल्के समुद्री जो है हरे होते थे। फेयर्स से मनके चूड़ियां जो है बालें और छोटे बर्तन बनाए जाते थे। तो ये एक तरह का जो है इन लोगों ने बालू और जो है कुछ पत्थरों के चूर्ण को मिला करके एक नया पत्थर का निर्माण कर लिया जिससे वो मूर्ति बना सकें। आगे लिखा हुआ है जो है कच्चे माल की खोज। कच्चे माल की खोज कैसे इन लोगों ने किया? तो कच्चा माल उन पदार्थों को कहते हैं जो या तो प्राकृतिक रूप में मिलते हैं या फिर किसान या पशुपालक उनका उत्पादन करते हैं। जैसे लकड़ी या धातुओं के अयस्क प्राकृतिक रूप से उपलब्ध कच्चे माल हैं। इनसे फिर कई तरह की चीजें बनाई जाती थी। मिसाल के तौर पर किसानों द्वारा पैदा किए गए कपास को कच्चा माल कहते हैं, जिससे बाद में कताई बुनाई करके कपड़ा तैयार किया जाता था। ठीक है, किया जाता है। कप-, हड़प्पा में लोगों को कई चीजें वहीं मिलती थी, लेकिन तांबा, सोना, लोहा, सोना, चांदी, बहुमूल्य पत्थरों जैसे को दूर दूर से आयात करते थे। इसका मतलब है कि हड़प्पा सभ्यता के लोग तांबा को, लोहा को, सोना को, चांदी को, बहुमूल्य पत्थरों को एक स्थान से दूसरे स्थान आयात करने के लिए मंगाते थे। इसका मतलब है ये चीजें हड़प्पा सभ्यता में नहीं पाई जाती थी। ठीक है, इसका मतलब उन लोगों ने इसका व्यापार करने के लिए इसको मंगाया है। आगे यहाँ दिया है कि हड़प्पा के लोग तांबे का आयात संभवतः आज के राजस्थान से करते थे। राजस्थान में एक जगह पर है अरावली पहाड़ी के जो है पास में है एक खत जो है खतरी की पहाड़ी है, खेतरी की पहाड़ी है, खेतरी की पहाड़ी है, आप इस मैप पे देख सकते हैं। खेतरी की पहाड़ी राजस्थान में है और यहाँ पर तांबा पाया जाता था हड़प्पा सभ्यता के समय भी, और आज भी तांबा पाया जाता है और आने वाले 2000 वर्षों तक यहाँ तांबा पाया जाएगा। इसका मतलब है कि यहाँ तांबे का बहुत बड़ा भंडार है राजस्थान में, और यहाँ के लोग हड़प्पा सभ्यता के लोग, याद रखना, पूछा जाएगा कि तांबे का आयात कहाँ से करते थे, तो राजस्थान से करते थे। ठीक है, यहाँ तक कि पश्चिमी एशियाई देश ओमान से भी तांबे का आयात किया जाता था। अब आप समझ सकते हैं कि जो ओमान है, ठीक है, आप मैप पे देख सकते हैं, भारत के जो है अरब सागर है, अरब सागर के बाद देखिए ओमान बना हुआ है, ठीक है, तो ओमान से भी ये लोग क्या मंगाते थे, तांबा मंगाते थे। आपसे क्वेश्चन ये भी पूछा जाएगा। कांसा बनाने के लिए तांबे के साथ मिलाई जाने वाली धातु टीन का आयात आधुनिक ईरान और अफगानिस्तान से करते थे। तांबा कहाँ से लाते थे? तो राजस्थान से लाते थे। और एक नई धातु इन्होंने कौन सी बनाया था? कांसा बनाया था। तो कांसा किससे बनता है? तांबा और टीन को मिला करके। और टीन कहाँ से मंगाते थे ये लोग? तो ये मंगाते थे ईरान और अफगानिस्तान से। अब याद ये पूछा जा सकता है कि जब इनके पास तांबा था और टीन था तो इन लोगों ने ये एक नई धातु क्यों बनाया? इसलिए बनाया क्योंकि हड़प्पा सभ्यता ठंडे प्रदेशों में रहती है। आपके घरों में देखा होगा तांबे के बर्तन होते हैं और वो जब ठंडी हवा चलती है तो काले हो जाते हैं, तो तांबा खराब हो जाएगा, टीन जो है जंग लग जाएगा। तो इन लोगों ने तांबा और टीन को मिला करके एक नई धातु बना दिया जो जंगरोधी थी, जंग लगने का सवाल ही नहीं था। इसीलिए हड़प्पा सभ्यता को कांस्य युगीन सभ्यता भी कहा जाता है। ठीक है, अब आप समझ गए होंगे कि जो है टीन का आयात कहाँ से करते थे? ईरान और अफगानिस्तान से, तांबा राजस्थान से मंगाते थे। कितने इंपॉर्टेंट बातें हैं एनसीईआरटी में बताई गई हैं। सोने का आयात आधुनिक कर्नाटक से करते थे। अब आप समझ सकते हैं कि जो कर्नाटक है वहाँ सोना ज़्यादा होता है। आज भी सोना के उत्पादन में कर्नाटक पूरे भारत में नंबर एक पर है। इसका मतलब है कि सोना उस समय हड़प्पा सभ्यता में भी पाया जाता था और आज भी पाया जाता है कर्नाटक में। तो कर्नाटक में जो है कोलार की खान है, वहाँ पे जो है बंगलुरु के पास, वो सबसे बड़ी खान मानी जाती है सोने की। तो ये सोना कहाँ से मंगाते थे? तो कर्नाटक से। बहुमूल्य पत्थर का आयात ये गुजरात से करते थे और ईरान अफगानिस्तान से करते थे। ठीक है, बहुमूल्य पत्थरों को जिस पर वो लोग मोहरों का निर्माण करते थे। यहाँ पे दिया है एक इक्का गाड़ी बनी है खिलौने के रूप में, इसका मतलब लोग इस गाड़ी से परिचित रहे होंगे। लिखा है चीजों को एक जगह से दूसरी जगह ले जाने ले जाया जाता था। इस इन चित्रों को देखें, एक चित, एक खिलौना है और दूसरी एक मोहर है। पहले हम इसको देखते हैं। आप देख सकते हैं कि इक्का गाड़ी को बनाया गया है यातायात के लिए, एक खिलौने के रूप में बनाया गया था, जिसका इस्तेमाल आज जो है उस समय के बच्चे करते थे, ठीक है। यहाँ देख सकते हैं एक मोहर बनाई गई है और मोहर पर कुछ पक्षी के, देखिए जो है ये बाज नामक पक्षी है, इसको बनाया गया है और आप देख सकते हैं ये मोहर का इस्तेमाल होता था व्यापार में, ठीक है। आगे लिखा है कि बच्चों का खिलौना हल आज हम चलाने वाले ज़्यादातर किसान पुरुष होते हैं। हमें ज्ञात है कि क्या हड़प्पा में भी यह प्रथा थी? तो बिल्कुल थी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग। नगरों में रहने वाले लोगों के लिए भोजन, उस समय लोग खाते क्या थे, ठीक है। तो लिखा है लोग नगरों के अलावा गाँव में भी रहते थे, वह अनाज उगाते थे और जानवर पालते थे। इसका मतलब है कि इस काल में कृषि भी होती थी और पशुपालन भी होता था। किसान और चरवाहे ही शहरों में रहने वाले शासकों, लेखकों और दस्तकारों को खाने के सामान देते थे। पौधों के अवशेषों से पता चलता है कि हड़प्पा के लोग गेहूं, जौ, दालें, मटर, धान, तिल और सरसों उगाते थे, ठीक है। लेकिन हड़प्पा सभ्यता का मुख्य फसल क्या है? गेहूं और जौ है, ये भी याद रखना। जमीन की जुताई के लिए हल का प्रयोग जो है एक नई बात थी। हड़प्पा काल के हल तो नहीं बच पाए हैं, लेकिन वह प्रायः लकड़ी के से बनाए जाते थे। लेकिन हल के आकार के खिलौने मिले हैं। इस क्षेत्र में बारिश कम होती थी, इसलिए सिंचाई के लिए लोगों ने कुछ नए तरीके अपनाए थे। संभवतः पानी का संचय किया जाता था, क्योंकि यहाँ पे बारिश कम होती है, ठीक है, इसलिए यहाँ पे लोग पानी का संचय करते थे, उसको तालाब वालाब में रखते थे और जरूरत पड़ने पर उससे जो है फसलों की सिंचाई भी होती थी, होती होगी। हड़प्पा के लोग प्रायः गाय, भैंस, भेड़ और बकरियां पालते थे, ठीक है। लेकिन याद रखना गाय के साक्ष्य नहीं पाए गए हैं, लेकिन यहाँ हड़ा, यहाँ पे NCERT में लिखा हुआ है, तो चूंकि अब हमें मानना पड़ेगा, लेकिन अन्य किताबों में देखोगे तो गाय के साक्ष्य यहाँ नहीं पाए गए हैं, ठीक है। बस्तियों के आसपास तालाब, चारागाह होते थे, लेकिन सूखे जो है महीनों में मवेशियों के झुंडों को चारा पानी की तलाश में दूर दूर ले जाया जाता था, जैसे आज भी होता है। वह बेर जैसे फलों को इकट्ठा करते थे, मछलियां पकड़ते थे और हिरण जैसे जानवरों का शिकार भी करते थे। अब आप देखिए एक जो है ये लकड़ी का हल मिला हुआ है खिलौने के रूप में, तो इसका मतलब है कि उस काल में ऐसे ही हल बना करके खेती की जाती थी और आप लोग भी बचपन में ऐसे ही खिलौने बनाए होंगे। आगे आते हैं, लिखा है गुजरात में हड़प्पा कालीन नगर का सूक्ष्म परीक्षण। तो हड़प्पा में कौन-कौन से नगर पाए गए हैं गुजरात में हड़प्पा के, और उनका जो है उनके बारे में यहाँ बताया गया है। लिखा है कच्छ के इलाके में, कच्छ के इलाके में खादिर बेत के किनारे धोलावीरा नगर बसा है। याद रखना जो गुजरात का कच्छ है, आप इस मैप पे देख सकते हैं, गुजरात के कच्छ में जो है खादिर बेत नामक एक आइलैंड है, द्वीप है, उसी पर धोलावीरा स्थित है। तो धोलावीरा कहाँ है? कच्छ के क्षेत्र में है, गुजरात में है, ठीक है।
वहाँ साफ पानी मिलता था और जमीन उपजाऊ थी। जहाँ हड़प्पा सभ्यता के कई नगर दो भागों में विभाजित थे, वहीं धौलावीरा तीन भागों में विभाजित था। मैंने आपसे ही बताया था, ठीक है, शुरू में बता दिया था। तो हड़प्पा सभ्यता के नगर दो भागों में थे, लेकिन धौलावीरा तीन भागों में विभाजित था। बीच वाले ये वाले क्षेत्र को, पश्चिमी वाले क्षेत्र को क्या कहते थे? पश्चिमी टीला। बीच वाले को मध्य, और ये निचला क्षेत्र होता था जहां आम आदमी रहते थे। साफ साफ लिखा है, क्या लिखा है आगे? इसके हर हिस्से के चारों ओर पत्थर की ऊंची ऊंची दीवारें बनाई गई थी, मतलब सुरक्षा के लिए, ठीक है। इसके अंदर जाने के लिए बड़े बड़े प्रवेश द्वार थे, ठीक है, बड़े बड़े प्रवेश द्वार बनाए गए थे। इस नगर में एक खुला मैदान भी था जहां सार्वजनिक कार्यक्रम आयोजित किए जाते थे। तो पूछा जाता है कि एक स्टेडियम कहाँ पाया गया है, खेल का मैदान कहाँ पाया गया है, तो ये धौलावीरा में पाया गया है, ये भी याद रखना। यहाँ मिले कुछ अवशेषों में हड़प्पा लिपि के बड़े बड़े अक्षरों को पत्थरों से खुदा पाया गया है, जिसे साइन बोर्ड कहते हैं। तो जो साइन बोर्ड लगाया जाता है वो भी यहाँ पाया गया है। इसका मतलब है कि यहाँ पर जो है साइन बोर्ड, इस सब चीज़ों का इस्तेमाल हुआ था। इस इन अभिलेखों को संभवतः लकड़ी में जड़ा गया था। यह एक अनोखा अवशेष है क्योंकि आमतौर पर हड़प्पा के लेख मुहर जैसी छोटी वस्तुओं पर जो है पाए जाते थे। गुजरात की जो है खंभात की खाड़ी में, अब याद रखना अभी तक हमने कच्छ की बात किया था, अब हम बात करेंगे खंभात की खाड़ी में। तो खंभात की खाड़ी में नदी गिरती है, भोगवा नदी, और भोगवा नदी के किनारे ही क्या है, लोथल है। तो लोथल की बात हो रही है, तो लोथल का बंदरगाह, लोथल एक बंदरगाह था, उसके बारे में है। आप इस मैप पे साफ साफ देख सकते हैं कि जो है लोथल का लोकेशन देख सकते हैं और भोगवा नदी भी साफ साफ आपको यहाँ दिख रहा है। गुजरात की खंभात की खाड़ी में मिलने वाली साबरमती की एक उपनदी, मतलब सहायक नदी के किनारे बसा लोथल नगर ऐसे स्थान पर बसा था जहां कीमती पत्थर जैसा जैसा कच्चा माल आसानी से मिल जाता था। यह पत्थरों, शंखों, धातुओं से बनाई गई चीजों का एक महत्वपूर्ण केंद्र था। इस नगर में एक भंडार गृह भी पाया गया है। इस भंडार गृह से कई मोहरें और मुद्रा कन और मोहरबंदी गीली मिट्टी पर दबाने के लिए छाप मिली है। क्यों मिली है ऐसा? क्योंकि ये बंदरगाह था, तो बंदरगाह के पास जाहिर सी बात है भंडार गृह नहीं बनाएंगे तो वस्तुओं को रखेंगे कहाँ पर, ठीक है। और यहाँ से अग्निकुंड के साथ पाए, पाए गए हैं। तो यह जो है याद रखना लोथल एक बंदरगाह था और उसे पंत, पत्तन भी कहते हैं। आप ये देख सकते हैं ये लोथल के का जो है तालाब के दिखाया गया है। आप यहाँ देखिए लिखा है लोथल का बंदरगाह। यह बड़ा तालाब लोथल का बंदरगाह रहा होगा जहां समुद्र के रास्ते आने वाली नावें रुकती थी। संभवतः यहाँ पर माल चढ़ाया और उतारा जाता था। तो यह आप ये देख सकते हैं, ये आज ये अवशेष वहाँ पाया गया है, तो अनुमान लगाया गया होगा कि यहीं पर जो है छोटे छोटे या बड़े जहाज आते रहे होंगे, ठीक है।
आगे लिखा है, यहाँ पर एक इमारत मिली है जहाँ संभवतः मनके बनाने का काम होता था। पत्थर के टुकड़े, अध बने मनके, मनके बनाने वाले आभूषण और तैयार मनके भी यहाँ मिले हुए हैं। ठीक है, अब मनके के अलावा मोहर क्या है? मोहर मतलब होता है, आजकल बैंकों में आप लोगों ने देखा होगा मोहर लगाया जाता है, ठीक है, चेक पे। तो मुद्रा या मोहर, उस समय मोहर का इस्तेमाल करते थे व्यापार के लिए, ठीक है। मुद्रांकन या मोहरबंदी जो है, मोहर लगा करके ही जो है व्यापार किया जाता था। तो आप देख सकते हैं मोहर लगाया गया है पत्थर पे, ठीक है। यहाँ लिखा हुआ है, मोहरों का प्रयोग सामान से भरे उन डिब्बों या थैलों को चिन्हित करने के लिए किया जाता था, आज भी होता है, जिन्हें एक जगह से दूसरी जगह भेजा जाता था। थैलों को बंद करने के बाद उनके मुहानों पर गीली मिट्टी लोप कर उस पर मोहर लगाई जाती थी। आज भी ऐसा होता है, देखा होगा। मोहर की छाप को मोहरबंदी कहते थे। अगर यह छाप टूटी हुई नहीं होती थी तो यह साबित होता था कि सामान के साथ छेड़छाड़ नहीं हुई है। आज भी ऐसा होता है। आज भी मोहर का प्रयोग होता है। पता लगाओ कि मोहरों का उपयोग किस लिए किया जाता है, तो आप पता लगा सकते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। सभ्यता के अंत का रहस्य। ये जो हड़प्पा सभ्यता है ये नष्ट कैसे हुई, इस पे सवाल बहुत लोग विद्वान अलग अलग बातें करते हैं। तो लिखा है, लगभग उनतालीस सौ साल पहले एक बड़ा बदलाव देखने को मिला। अचानक लोगों ने इन नगरों को छोड़ दिया। लेखन, मोहर बाटों का प्रयोग बंद हो गया। दूर दूर से कच्चे माल का आयात काफी कम हो गया। मोहनजोदाड़ो में सड़कों पर जो है कचरे के ढेर बनने लगे। जल निकास प्रणाली नष्ट हो गई और सड़कों पर ही झुग्गी नुमा घर बनाए जाने लगे। ठीक है, तो धीरे धीरे ये सभ्यता क्या हो गई, नष्ट हो गई। लिखा है, यह सब क्यों हुआ कुछ पता नहीं है। कुछ विद्वानों का कहना है कि नदियां सूख गईं। जब नदी सूख गई तो कुछ लोग कहते हैं बाढ़ के कारण ऐसे हुआ, कुछ लोग कहते हैं जंगल में आग लगने के कारण हुआ। तो लिखा है, अन्य का कहना है कि जंगलों का विनाश हो गया। इसका कारण यह हो सकता है कि ईंटें पकाने के लिए ईंट की जरूरत पड़ी थी। इसके अलावा मवेशियों के बड़े-बड़े झुंडों से चारागाह और घास वाले मैदान समाप्त हो गए होंगे। कुछ इलाकों में बाढ़ आ गई होगी, लेकिन इन कारणों से यह स्पष्ट नहीं हो पाता है कि सभी नगर का अंत कैसे हुआ। लेकिन क्योंकि बाढ़ और नदियों के सूखने का असर कुछ ही इलाकों में हुआ होगा, एक सवाल खड़ा किया गया। कुल मिला के कहना यह है कि हड़प्पा सभ्यता का पतन कैसे हुआ है ये आज स्पष्ट नहीं है। क्यों स्पष्ट नहीं है? क्योंकि हमें अभी तक उसकी लिपि और उसकी भाषा को हम आज तक पढ़ नहीं पाए हैं। इससे यह स्पष्ट नहीं हो पाया कि ये, ये कैसी सभ्यता थी और क्या-क्या हुआ था। ऐसा लगता है कि शासकों का नियंत्रण समाप्त हो गया। जो भी हुआ हो, परिवर्तन का असर बिल्कुल समाप्त दिखाई देता है। आधुनिक पाकिस्तान के सिंध और पंजाब की बस्तियां उजड़ गईं। ठीक है, कई लोग पूर्व और दक्षिण के इलाकों में गए और छोटी बस्तियों में जाकर बस गए। इसके अलावा लगभग जो है 1400 साल बाद नए नगरों का विकास हुआ। इनके बारे में आप जो है पाँच और आठ वाले अध्याय में पढ़ेंगे, जिसे हम सोलह महाजनपद कहते हैं। तो उसके बारे में आगे हम वहाँ पढ़ेंगे, ठीक है। आप देख सकते हैं यहाँ पर उपयोगी शब्द क्या क्या हम लोगों ने पढ़ा। नगर जाना, नगर दुर्ग क्या होता है, लिपिक क्या होता है, मोहर क्या होता है, शिल्पकार क्या होता है, धातु क्या होता है, विशेषज्ञ क्या होता है, कच्चा माल क्या होता है, हल और सिंचाई। तो इन सब चीज़ों से हम यहाँ परिचित हुए हैं। तांबा कहाँ से लोग मंगाते थे? राजस्थान से। सोना कहाँ से मंगाते थे लोग? कर्नाटक से। टीन कहाँ से मंगाते थे? अफगानिस्तान से। बहुमूल्य पत्थर कहाँ से मंगाते थे? गुजरात से। यही क्वेश्चन बार बार एग्जाम में आया हुआ है, तो आप आसानी से अब हल कर सकते हैं। तो हमारे द्वारा जो ये लगातार आपको एनसीईआरटी के अलग अलग चैप्टर वाइज हम जो आपको प्रोवाइड करा रहे हैं, मेरा एक ही उद्देश्य है कि आपका बेसिक मजबूत होना चाहिए। जब तक बेसिक मजबूत नहीं होगा तब तक आपकी पढ़ाई अधूरी रहेगी, ठीक है। हम लोग बढ़ते हैं अगले चैप्टर की ओर। History के क्लास सिक्स एनसीईआरटी का यह चौथा चैप्टर है, क्या बताती हैं हमें किताबें और कब्रें। किताबों से और कब्रों से हमें इतिहास की जानकारी मिलती है, ठीक है। तो इसी के बारे में ये बताया गया है, ठीक है। यहाँ पे एक इंट्रोडक्शन है, आप लोग इसको पढ़ लीजिएगा। एक मेरी नाम की लड़की की कहानी है कि वो जब पुस्तकालय में जाती है तो वहाँ जा कर के कई किताबों को देखती है, अलमारी में रखी हुई किताबों को, तो वो जानना चाहती है किताबों में क्या लिखा है, तो उसमें एक वेद मिलता है, उसी के बारे में बताया गया है, ठीक है। यहाँ लिखा है कि दुनिया के प्राचीनतम साहित्यिक स्रोतों में एक, ठीक है, दुनिया के जो साहित्यिक स्रोत होते हैं उनमें एक है आपका वेद है। तो लिखा है, शायद तुमने वेदों के बारे में सुना होगा। वेद चार हैं, ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद और अथर्ववेद। सबसे पुराना वेद है ऋग्वेद, जिसकी रचना लगभग जो है पैंतीस सौ साल पहले हुई थी। लेकिन यहाँ पर एनसीईआरटी में अगर देखा जाए तो अलग बात कही जा रही है। क्यों? क्योंकि ये आज के परिप्रेक्ष्य में बताया जा रहा है, ठीक है। लेकिन अगर हम देखें तो इस जो ऋग्वेद का, ऋग्वैदिक जो ऋग्वेद की रचना की गई थी और ऋग्वैदिक काल क्या माना जाता है, तो पंद्रह सौ, पंद्रह सौ से लेकर के एक हजार बीसी तक के काल को हम ऋग्वैदिक काल कहते हैं। तो ये आज के परिप्रेक्ष्य में लिखा है कि आज, आज से पैंतीस साल पहले, ठीक है। ऋग्वेद में एक हजार से ज़्यादा प्रार्थनाएं हैं, ठीक है, जिन्हें सूक्त कहा, कहा जाता है, ठीक है। वैसे याद रखना, ऋग्वेद में जो है दस मंडल हैं, एक हजार अट्ठाईस सूत्र हैं और दस हजार चार सौ बासठ मंत्र हैं, ये बात याद रखना, ठीक है। लिखा है सूक्त का मतलब होता है अच्छी तरह से बोला गया। ये विभिन्न देवी देवताओं के स्तुति में रचे गए हैं। इनमें से तीन देवता प्रमुख महत्वपूर्ण हैं, अग्नि, इंद्र और सोम। याद रखना, ऋग्वेद के सबसे प्रमुख देवता हैं कौन? है इंद्र हैं, फिर अग्नि हैं, ठीक है, और इसके वरुण थे और सोम, ऐसे देवता उस समय थे। अग्नि आग के देवता, इंद्र युद्ध के देवता और सोम जो है एक पौधा था जो है सोमरस जिससे बनाया जाता था, जिसे आज हम लोग दारू जो नहीं होता है, शराब होता है, वैसे देवताओं का ये प्रिय पेय पदार्थ था, सबसे प्रिय था, जिसे एक खास पेय बनाया जाता था, ठीक है। तो कहा जाता था कि सोम नामक पौधा कहाँ पाया जाता था? हिमालय में पाया जाता था और उसकी पूजा भी की जाती थी। यहाँ लिखा है, वैदिक प्रार्थनाओं की रचना ऋषियों ने की थी। आचार्य विद्यार्थियों को उन्हें अक्षरों, शब्दों, वाक्यों में बांटकर सस्वर पाठ द्वारा कंठस्थ करवाते थे। अधिकांश सूक्तों की रचना की रचयिता सीखने सिखाने वाले पुरुष थे। कुछ प्रार्थनाओं की रचना महिलाओं ने भी की थी। ऋग्वेद की भाषा प्राकृत संस्कृत या वैदिक संस्कृत कहलाती थी। तुम स्कूल में जो वैद जो संस्कृत पढ़ती हो उससे यह भाषा थोड़ी भिन्न थी, मतलब वो कठिन संस्कृति थी, ठीक है। यहाँ पे लिखा हुआ है संस्कृत और अन्य भाषाएं। संस्कृत भाषा भारोपीय भारत और यूरोपीय भाषा परिवार का हिस्सा है, ठीक है। भारत की कई भाषाएं असमिया, गुजराती, हिंदी, कश्मीरी, सिंधी, एशियाई भाषाएं जैसे फारसी और यूरोप की कुछ भाषाएं जैसे अंग्रेजी, फ्रा, फ्रांसीसी, जर्मन, यूनानी, इतावली, स्पेनिश आदि इसी परिवार से जुड़ी हुई हैं। किससे? भारत और यूरोपीय भाषा परिवार से। इन्हें एक भाषा परिवार इसलिए कहा जाता है क्योंकि आरंभ में इनमें कई शब्द एक जैसे थे। उदाहरण के लिए मातृत्व संस्कृत, जिसे हम हिंदी में माँ कहते हैं और अंग्रेजी में मदर कहते हैं। क्या तुमने इनमें से कोई समानता नजर आती है? तो उपमहाद्वीप में दूसरे भाषा परिवारों की भी भाषाएं हो बोली जाती थी। उदाहरण के लिए पूर्वोत्तर प्रदेशों में तिब्बत बर्मा परिवार की भाषाएं बोली जाती थी। तमिल, तेलुगु, कन्नड़ और मलयालम दक्षिण भाषा परिवार की भाषाएं थी। तो आप जब समझ सकते हैं कि पूर्वोत्तर प्रदेशों में तिब्बत बर्मा परिवार की भाषा थी, जिसे हम चाइनीज भाषा कह सकते हैं, और द्रविड़ भाषा परिवार में आप समझ सकते हैं, यहाँ इसको अच्छे से याद कर लीजिएगा कि द्रविड़ भाषा परिवार में चार भाषाएं आप इसमें शामिल होती हैं, तमिल, तेलुगु, कन्नड़ और मलयालम, ठीक है। इन्हें हम दक्षिण भारत की भाषा या द्रविड़ परिवार की भाषा कहते हैं, ठीक है। तमिल तमिलनाडु में, तेलुगु आंध्र प्रदेश में, कन्नड़ कर्नाटक में और मलयालम केरल में बोली जाती है और इन चारों भाषाओं को द्रविड़ परिवार की भाषा कहते थे, कहते हैं, ठीक है, ठीक है। जबकि झारखंड और मध्य भारत के कई हिस्सों में बोली जाने वाली जो भाषाएं होती हैं वो ऑस्ट्रो एशिया एशियाटिक भाषाएं से जुड़ी हुई हैं, ठीक है। तो आप इनको अच्छे से आपको पता चल गया।
आगे बढ़ते हैं। यहाँ लिखा हुआ है, हम जिन किताबों को पढ़ते हैं वह लिखी और छापी गई हैं। ऋग्वेद का उच्चारण किया जाता था और उसे श्रवण किया जाता था, सुना जाता था, ना कि उसे पढ़ा जाता था। रचना के कई शताब्दियों बाद इसे पहली बार लिखा गया। इसे छापने का काम तो मुश्किल से दो साल, दो सौ साल पहले हुआ है, जब अंग्रेजों आए या उसके बाद जो है जब लिखने की परंपरा शुरू हुई तब वेदों को लिखा गया, नहीं तो वेद लोग याद करके रखते थे अब समय समय पर। इतिहासकार ऋग्वेद का अध्ययन कैसे करते थे? ठीक है, सवाल पूछा गया। लिखा गया इतिहासकार पुरातत्ववेदाओं की, की तरह ही अतीत के बारे में जानकारी इकट्ठी करते थे, लेकिन भौतिक अवशेषों के अभाव में के अलावा वह लिखित स्रोतों का भी उपयोग करते थे। चलो देखते हैं कि वह ऋग्वेद का अध्ययन कैसे करते थे। ऋग्वेद के कुछ सूक्त वार्ता वार्तालाप के रूप में हैं। विश्वामित्र नामक ऋषि और देवियों के रूप में पूजित दो नदियों ब्यास और सतलुज के बीच एक संवाद एक ऐसे ही सूक्त का अंश है। इसका मतलब है कि ब्यास और सतलुज दो देवियां थीं ऋग्वैदिक काल में, और विश्वामित्र के साथ उनका वार्तालाप का उल्लेख ऋग्वेद के एक सूत्र में किया गया है, और ब्यास और सतलुज उसी देवी के नाम पर ये दो नदियों का नाम पड़ा हुआ है। ठीक है, तो आपको जानकारी यहाँ मिल गई है। आप यहाँ देख सकते हैं एक पांडुलिपि यहाँ दी गई है। पांडुलिपि जो है ऋग्वेद की पांडुलिपियों का एक यहाँ पन्ना दिया गया है। आप देख सकते हैं कितने कठिन भाषा में संस्कृत यहाँ पर लिखी गई है। ठीक है, तो भुर्ज वृक्ष की छाल पर मैंने अगली क्लास अगले चैप्टर में बताया था पहले पार्ट में कि जिस जो ता, जो ताम भोजपत्र होता है उसे भुर्ज वृक्ष कहते हैं। ठीक है, कि छाल पर लिखी यह पांडुलिपि कश्मीर में पाई गई पाई गई थी। लगभग 150 वर्ष पहले ऋग्वेद को सबसे पहली बार छापने के लिए इसका उपयोग किया गया। इसी पांडुलिपि को देखकर अंग्रेजी अनुवाद तैयार हुआ। यह पांडुलिपि पुणे महाराष्ट्र के एक पुस्तकालय में सुरक्षित है। उसी के बारे में ये बताया गया है। तो पहले के लोग कागज का आविष्कार तो हुआ नहीं था, तो का जो पेड़ की छाल होती थी उसी पर जो है इन ग्रंथों के रचनाओं को लिखा गया है और बहुत ही कठिन संस्कृत का इस्तेमाल किया गया था। ठीक है, यहाँ लिखा है विश्वामित्र और नदियां। विश्वामित्र कौन थे? हे नदियां, ये वार्तालाप के बारे में बताया गया है। याद रखना, जो वार्तालाप हुआ है ऋग्वेद में विश्वामित्र और ब्यास और किस नदिया के बीच में, सतलुज के बीच में, उसी का एक यहाँ पर कहानी दी गई है। कहानी क्या दी गई है? विश्वामित्र कहते हैं, हे नदियों, अपने बछड़ों को चाटती हुई दो दमकती गायों की तरह दो फुर्तीले घोड़ों की चाल से पहाड़ों से नीचे जाओ। मतलब ये हुआ कि विश्वामित्र अपनी नदियों से कह रहे हैं कि जैसे एक बछड़ा जो है कूदता है और घोड़ा फुर्तीले तरीके से चलता है, वैसे नदियाँ पहाड़ों से तुम उतरो। ठीक है, इंद्र द्वारा दी गई शक्ति से स्फूर्त तुम रथों की गति से सागर की ओर बढ़ रही हो, तुम जल से परिपूर्ण हो और एक दूसरे से मिल जाना चाहती हो। तो नदियाँ यही काम करती हैं, एक दूसरे से मिल जाना चाहती हैं। तो नदियों के पर्वत से उतरने और सागर में गिरने का ये वार्तालाप के बारे में कितनी रोचक जानकारी यहाँ दी गई है। फिर लिखा है नदियाँ, नदी क्या, नदियाँ क्या कह रही हैं? जल से परिपूर्ण हम देवताओं के बनाए रास्ते पर चलती हैं, एक बार निकलने पर हमें रोका नहीं जा सकता है। हे ऋषि, तुम हमसे प्रार्थना क्यों कर रहे हो? मतलब कहने का मतलब यह है कि नदी अगर एक बार निकल जाती है तो वापस नहीं आती है। ठीक है, विश्वामित्र कहते हैं हे बहनों, मतलब व्यास और सतलुज को कहते हैं, हे बहनों तुम गायक की प्रार्थना सुनो। मैं रथों और गाड़ियों सहित बहुत दूर से आया हूँ, कृपया करके अपने जल को हमारे रथों और गाड़ियों की धुरियों के ऊपर धुरियों के ऊपर ना उठाओ ताकि हम आसानी से उसको पार कर सकें। मतलब कि नदी में तुम बाढ़ मत लाओ जिससे हम नदी को पार कर सकें, विश्वामित्र कह रहे हैं। नदी कह रही है कि हम तुम्हारी प्रार्थना सुनेंगे जिससे तुम सब सुरक्षित उस पार जा सकें। ठीक है, इतिहासकार यह बता यह बताते हैं, मतलब इस कहानी का मतलब क्या है, तो इतिहासकार यह बताते हैं कि यह प्रार्थना उस क्षेत्र में रची गई होगी जहां ये नदियां बहती हैं। वह यह भी जो है सुझाते हैं कि जिस समाज में ऋषि रहते थे वहां घोड़ों और गायों को बहुत महत्व दिया जाता था, इसीलिए नदियों की तुलना घोड़ों और गायों से की गई है। ठीक है, तो ये उसी के बारे में बताया गया है। ऋग्वेद की प्रार्थनाओं में अन्य दूसरी नदियों खासकर सरस्वती, सिंधु और उसकी सहायक नदियों का भी जिक्र किया गया है। गंगा यमुना का भी उल्लेख सिर्फ एक बार किया गया है। तो इसका मतलब है कि गंगा और यमुना ऋग्वेद काल की मुख्य नदी नहीं थी। मुख्य नदी कौन सी थी? सरस्वती, सिंधु और उसकी अन्य सहायक नदियां ब्यास और सतलज थी। तो आपको इस पूरे जो पूरा ये लिखा हुआ है कहानी, इससे आपको कई जानकारी मिली है, आप समझ सकते हैं। ठीक है, आगे है मवेशी, घोड़े और रथ। मवेशी होता है जो है क्या कहते हैं, जो बकरी होती है, गाय होती है, सब मवेशी होते हैं जिनको पाला जाता है। ठीक है, तो लिखा है कि ऋग्वेद में मवेशियों, बच्चों, खासकर पुत्रों और घोड़ों की प्राप्ति के लिए अनेक प्रार्थनाएं हैं। ठीक है, उनके ग्रंथों में घोड़ों को लड़ाई में रथ खींचने के काम में लाया जाता था। इन लड़ाइयों में मवेशी जीत कर लाए जाते थे। लोग जब जानते हो आक्रमण क्यों करते थे, क्योंकि पता चला किसी राज्य के पास एक हजार गाय है तो उस गाय को जीतने के लिए आक्रमण होता था। ठीक है, ऐसा जो है ऋग्वेद में मिलता है। लड़ाइयाँ वैसे जमीन के लिए भी लड़ी जाती थी जहां अच्छे चारागाह हो, चारागाह के लिए लोग युद्ध लड़ते थे, या जहां पर जौ जैसी जल्दी तैयार की जाने वाली फसलों को उपजाया जा सके। कृषि के लिए, क्षेत्र के लिए भी लोग लड़ाइयाँ उस समय लड़ते थे।
कुछ लड़ाइयाँ पानी के स्रोतों लोगों को बंदी बनाने के लिए भी लड़ी जाती थी। मतलब पानी के लिए भी लड़ाई हुई है। कब? ऋग्वेद में हुई है। युद्ध में जीते गए धन का कुछ भाग सरदार रख लेते थे तथा कुछ हिस्सा पुरोहितों को दिया जाता था। शेष धन आम लोगों में बांट दिया जाता था। यही परंपरा आगे हमारे यहाँ अलाउद्दीन खिलजी, मोहम्मद बिन तुगलक के समय भी हुई, जब सैनिक धन लूट कर लाते थे, जिसे खुम्स कहा जाता था। आगे बताएँगे हम बहुत अच्छे से इस चीज को। कुछ धन यज्ञ करने के लिए भी प्रयुक्त होता था। यज्ञ की आग में आहुति दी जाती थी। यह आहुतियां देवी देवताओं को दी जाती थी। घी, अनाज और कभी-कभी जानवरों की भी आहुतियां दी जाती थी। अधिकांश पुरुष इन युद्धों में भाग लेते थे। कोई अस्थाई सेना नहीं होती थी, लेकिन लोग सब सभाओं में मिलते जुलते थे और युद्ध और शांति के विषय में सलाह मशवरा करते थे। यहाँ वहाँ ये ऐसे लोगों को अपना सरदार चुनते थे जो बहादुर और कुशल योद्धा होते थे। तो सभाओं में जो है ये सब काम होता था। लोगों की विशेषता बताने वाले शब्द क्या थे? लोगों का वर्गीकरण काम, भाषा, परिवार या समुदाय या निवास स्थान या सांस्कृतिक परंपरा के आधार पर किया जाता रहा। ऋग्वेद में लोगों की विशेषता बताने वाले कुछ शब्दों को देखें। जैसे ऐसे दो समूह हैं जिनका वर्गीकरण काम के आधार पर किया जाता था। पुरोहित, जिन्हें कभी-कभी ब्राह्मण कहा जाता था, एक तरह से यज्ञ और अनुष्ठान करते थे। दूसरे लोग राजा होते थे। ठीक है, तो इसका मतलब है कि उस समय का समाज कैसे बटा था ये भी हमें जानना है। लिखा है, ये राजा वैसे नहीं थे जिनके बारे में तुम बाद में पढ़ोगे। ये ना तो बड़ी राजधानियों और महलों में रहते थे और ना ही इनके पास सेना थी, ना ही ये कर वसूलते थे। प्राय राजा की मृत्यु के बाद उसका बेटा अपने आप ही शासक नहीं बन जाता था। इसका मतलब उस समय लोकतांत्रिक प्रक्रिया थी और सभा और समिति मिल करके राजा का चयन करती थी। यह सब वंशानुगति व्यवस्था इस समय नहीं थी। ठीक है, आगे यह लिखा है कि जनता या पूरे समुदाय के लिए दो शब्दों का इस्तेमाल होता था। एक था जन, जि, जिसका हिंदी, जिसका प्रयोग हिंदी या अन्य भाषाओं में आज भी होता है, और दूसरा था विष। तो याद रखना, जैसे आज क्या है पहले हम बता देते हैं। आज क्या है, आज पहले केंद्र सरकार है, ठीक है, केंद्र के बाद राज्य सरकार है, राज्य के बाद जिला सर, जिला प्रशासन है, जिला के बाद ब्लॉक हो, वो होता है, तहसील होती है, तहसील हो गया, तहसील के बाद जो है ब्लॉक होता है और ब्लॉक के बाद गाँव होता है। ठीक है, तो उस समय क्या होता था, सबसे पहले जन होता था, जन के बाद विष होता था। ठीक है, तो उसी के बारे में बताया गया। देखो यहाँ लिखा है कि जो है दूसरा था विष, जिसे जिससे वैश्य शब्द निकला। इस विषय पर तुम अध्याय जो है पांच में आगे पढ़ोगे। तो जन, ठीक है, और दूसरा क्या है, विष है। ऋग्वेद में विष और जनों के नाम मिलते हैं, इसलिए हमें पुरु जन या विष, भरत जन या विष जो है, यदु जन या विष जैसे उल्लेख मिलते हैं, मतलब राज्य के उल्लेख मिलते हैं।
आगे लिखा है, जिन लोगों ने इन प्रार्थनाओं की रचना की वे कभी-कभी खुद को आर्य कहते थे। तो इसका मतलब यह हुआ कि वैदिक काल के लोगों को आर्य कहा जाता था तथा अपने विरोधियों को दास या दस्यु कहते थे। दस्यु वे लोग थे जो यज्ञ नहीं करते थे, मतलब जनजातियां जो यज्ञ नहीं करती थी उन्हें क्या कहते थे? दस्यु कहते थे, जो शायद दूसरी भाषाएं बोलते थे। बाद के समय में दास स्त्री लिंग दासी शब्द का मतलब गुलाम हो गया। दास वे स्त्री पुरुष होते थे जिन्हें युद्ध में बंदी बनाया जाता था। उन्हें उनके मालिक की जायदाद का माना जाता था, मतलब उनका हक होता था। जो भी काम मालिक चाहते थे वे सब उनसे करना पड़ता था, उन्हें करवाते थे। ठीक है, आगे लिखा है, जिस युग में महा उपमहाद्वीप के उत्तर पश्चिम में ऋग्वेद की रचना हो, हो रही थी, उसी समय दूसरी जगहों पर एक अलग तरह का विकास हो रहा था। देखो आगे क्या कहा गया। तो याद रखना, जिस समय उत्तर भारत में ऋग्वेद था उस समय दक्षिण भारत में महापाषाण कालीन संस्कृति पाई गई। तो महापाषाण काल क्या है? दक्षिण भारत की बात हो रही है, तो बड़े-बड़े पत्थर रख देते थे जहां पर लोगों को दफनाते थे, इसीलिए उसको पाश-, महापाषाण काल कहा गया। तो महापाषाण काल उत्तर भारत में नहीं था, दक्षिण भारत में था, जिस समय उत्तर भारत में हड़प ये वैदिक सभ्यता थी। तो लिखा हुआ है, यह शिलाखंड महापाषाण, महा मतलब बड़ा, पाषाण मतलब पत्थर नाम से जाने जाते हैं। मतलब कि बड़े-बड़े पत्थर जिस काल में उपयोग होते थे, जो है जहाँ पे लोगों को दफनाया जाता था, इसीलिए उस काल को महापाषाण काल कहा गया। ये पत्थर दफन करने की जगह पर लोगों द्वारा बड़े जो है करीने से लगाए जा लगाए गए थे। महापाषाण कब्रें बनाने की प्रथा लगभग तीन हजार साल पहले हुई थी। यह प्रथा दक्कन, दक्षिण भारत और उत्तर पूर्वी भारत और कश्मीर में प्रचलित थी। कुछ महत्वपूर्ण महापाषाण पुरास्थल मानचित्र दो में दिखाया गया है। कुछ महापाषाण जमीन के ऊपर दिखाए गए थे, कुछ जमीन के भीतर होते थे। ठीक है, आप ये देख सकते हैं बड़े बड़े जहां पे लोगों को दफनाया जाता था वहां बड़े बड़े पत्थर रखे गए हैं, इसीलिए इस काल को महापाषाण काल कहा गया है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं हम लोग। लिखा है, कई बार पुरातत्वविदों को गोलाकार सजाए हुए पत्थर मिले हैं। ठीक है, कई बार अकेला खड़ा हुआ पत्थर मिलता है। ये ही ये ही एकमात्र प्रमाण है जो जमीन के नीचे कब्रों को दर्शाते हैं। ठीक है, महापाषाणों के निर्माण के लिए लोगों को कई तरह के काम करने पड़ते थे। हमने जो कार्यों की सूची बनाई है उन्हें क्रमबद्ध करो, जैसे गड्ढे खोदना, शिलाखंडों को ढोकर लाना, बड़े पत्थरों को तराशना, मरे हुए लोगों को दफनाना। ठीक है, और इन सब कब्रों में कुछ समानताएँ हैं, जो है समानता मृतकों को खास किस्म के मिट्टी के बर्तनों के साथ दफनाया जाता था, जिन्हें काले लाल मिट्टी के बर्तन ब्लैक एंड रेड वेयर के नाम से जाना जाता है। मतलब लोगों को जब दफनाया जाता था तो मिट्टी के बर्तन भी रखे जाते थे। इनके साथ ही मिले हैं लोहे के औजार और हथियार, घोड़ों के कंकाल और सामान और पत्थर और सोने के गहने भी पाए गए हैं। इसका मतलब है लोगों को रख दिया जाता था कि वो स्वर्ग में उसका इस्तेमाल करेंगे। यहाँ लिखा है ऊपर, इस तरह के महापाषाण को ताबूत शवादान कहा जाता था, जहाँ यहाँ दिखाए गए शिष्ट में एक पोर्ट होल बड़ा सुराख है जो शायद पत्थरों से बने हुए कमरे के में जाने का रास्ता है। तो ये उसी को एक तरह से दिखाया गया है, ठीक है। यहाँ एक सवाल दिया गया है, क्या हड़प्पा के लोगों, क्या हड़प्पा <clears throat> यहाँ एक सवाल पूछा गया है, क्या हड़प्पा के शहरों में लोहे का प्रयोग होता था? तो नहीं होता था। लोहे के से अपरिचित थे हड़प्पा सभ्यता के लोग। हड़प्पा सभ्यता के बाद वैदिक काल जब आता है, उसमें उत्तर वैदिक काल जब आता है, तब लोहे का पहली बार खोज हुआ था मेरठ में अतिरंजा, अतिरंजी खेड़ा नामक स्थान से। यहाँ देख सकते हैं लिखा है कि महापाषाण कब्रों से मिले लोहे के सामान, यहाँ लोहे के सामान भी पाए गए हैं। तो इसका मतलब दक्षिण भारत में लोहे का इस्तेमाल होता था। बाईं ओर घोड़े के लिए सामान और नीचे जो है कुल्हाड़ी और एक कटार दिया गया है। ये कुल्हाड़ी है, ये जो है घोड़े का सामान है और ये कटार है, चाकू है। ये सब लोहे का बनाया गया है, ये सब पाया गया है दक्षिण भारत में महाराष्ट्र के क्षेत्र में, ठीक है। लिखा है लोगों की सामाजिक असमानताओं के बारे में पता करना। तो लिखा है पुरातत्वविदों बुद्ध यह मानते हैं कि कंकाल के साथ पाई गई चीजें मरे हुए व्यक्ति की ही रही होंगी। कभी-कभी एक कब्र की तुलना में दूसरे कब्र में ज्यादा चीजें मिली हैं। इसका मतलब जो चीजें लोगों के पास होती थी वो उनको रख देते थे। ब्रह्मगिरी को खोजो। ब्रह्मगिरी कहाँ है? ये कर्नाटक में है, ठीक है। यहाँ एक व्यक्ति की कब्र में 33 सोने के मनके और शंख पाए गए हैं। दूसरे कंकालों के पास सिर्फ कुछ मिट्टी के बर्तन ही पाए गए हैं। यह दफनाए गए लोगों की सामाजिक स्थिति में भिन्नता को दर्शाता है। कुछ लोग अमीर थे तो कुछ लोग जो है गरीब थे और कुछ लोग सरदार थे तो कुछ लोग अनुयायी थे, ठीक है। तो उस समय का समाज ऐसे ही था। लिखा है क्या कुछ कब्रगाहें खास परिवारों के लिए थीं? मतलब यह हुआ कि कुछ ऐसी कब्र मिली हैं जहां पर कुछ अलग तरीके से काम होता था, अलग तरीके से बनावट थी, तो यह माना गया कि हो सकता है कुछ खास परिवारों के लिए रहा हो। जैसे लिखा है कभी-कभी महापाषाण, महापाषाणों में एक ही, एक से अधिक कंकाल मिले हैं। वे यह दर्शाते हैं कि शायद एक ही परिवार के लोगों को एक ही स्थान पर अलग-अलग समय पर दफनाया गया था। बाद में मरने वाले लोगों को पोर्ट होल के रास्ते कब्रों में लाकर दफनाया गया जाता था। ऐसे लोगों पर गोलाकार जो है लगाए गए पत्थर या चट्टान चिन्हों का काम करते थे, जहाँ लोग आवश्यकता अनुसार शवों को दफनाने दोबारा आ सकते थे। ठीक है, अब यहाँ एक इनाम गांव एक विशिष्ट व्यक्ति की कब्र है। इनाम गांव कहाँ है? तो याद रखना ये महाराष्ट्र में है और ये एक पुरास्थल है। यहाँ लिखा है इनाम गांव को खोजो, या भीमा की सहायक नदी जो है घोड़ के किनारे एक जगह है। ये जो है इनाम गांव महाराष्ट्र में है और याद रखना घोड़ नामक नदी के किनारे है। इस जगह पर 3600 से लेकर 2700 साल पहले लोग रहते थे। यहाँ वयस्क लोगों को प्रायः गड्ढे में सीधा लिटाकर दफनाया जाता था। उनका सिर उत्तर की ओर होता था, आज भी होता है। कई बार उन्हें घर के अंदर ही दफनाया जाता था। ऐसे बर्तन जिनमें शायद खाना पानी हो दफनाए गए शव के पास रखे जाते थे। ठीक है, कि वो जो है मरने के बाद भी जो है वो उसका सेवन करते होंगे, ऐसी कल्पना की गई थी। एक आदमी को पांच कमरों वाले मकान के आंगन में चार पैरों वाले मिट्टी के एक बड़े से संदूक में दफनाया गया था। बस्ती के बीच में बसा यह बसा यह जो है घर गांव के सबसे बड़े घरों में से एक था। इसका मतलब है कोई बहुत अमीर व्यक्ति रहा होगा। इस घर में एक अनाज का गोदाम भी था। सौ के पैर मुड़े हुए थे। ठीक है, इसका मतलब वो काफी लंबा रहा होगा। ठीक है, आगे लिखा है क्या बताते हैं हमें कंकालों के अध्ययन। कंकालों के अध्ययन हमें क्या बताते हैं? छोटे आकार के आधार पर एक बच्चे के कंकाल को आसानी से पहचाना जा सकता है, लेकिन एक बच्चे और बच्ची के कंकाल के बीच में कोई बड़ा फर्क नहीं होता था। लिखा है क्या हम यह पता लगा लगा सकते हैं कि कंकाल किसी पुरुष का था या स्त्री का? कभी-कभी लोग कंकाल के, के साथ मिले सामानों के आधार पर इसका अंदाजा लगाते थे कि उदाहरण के लिए यदि कंकाल के साथ गहने मिलते हैं तो कई बार उन्हें महिलाओं का कंकाल माना जाता था, क्योंकि ऐसा नहीं पता चलेगा कि महिला का है कि पुरुष का है। लेकिन ऐसी समझ के साथ समस्याएं हैं। अक्सर पुरुष भी आभूषण पहनते थे तो कुछ भ्रम हो सकता है। कंकाल का लिंग पहचानने का बेहतर तरीका उनकी हड्डियों की जांच थी। चूंकि महिलाएं बच्चों को जन्म देती हैं इसलिए उन, उनका जो है कटि प्रदेश या कूल्हा पुरुषों से ज़्यादा बड़ा होता था। जो कमर होती है वो महिलाओं की ज़्यादा बड़ी होती है क्योंकि वहाँ बच्चेदानी होती है, इसीलिए ये पहचान लिया गया कि कूल्हा पुरुषों का छोटा होता है, महिलाओं का बड़ा होता है। ये समझ कंकालों के आधुनिक अध्ययन पर आधारित है क्योंकि ये आज पता चला। आज से लगभग दो सौ दो हजार साल पहले चरक नाम के प्रसिद्ध वैद्य रहते थे। ये किस काल में थे? कुषाण काल में थे। इन्होंने चिकित्सा शास्त्र पर चरक संहिता नाम की किताब लिखी। वह कहते हैं कि मनुष्य के शरीर में 300 जो है 60 हड्डियां होती हैं या आधुनिक शरीर रचना विज्ञान की 206 हड्डियों से काफी ज्यादा है। संभवतः चरक ने अपनी गिनती में दांत, हड्डियों के जोड़ और कार्टिलेज को जोड़कर यह संख्या बताई थी। ठीक है, तो हो सकता है कि उस समय उन्होंने ऐसा कहा हो।
इनाम गांव के लोगों के काम धंधे कैसे थे? ठीक है, तो इनाम गांव में पुरातत्वविदों को गेहूं, जौ, चावल, दाल, बाजरा, मटर, तिल के बीज मिले हैं। कई जानवरों की हड्डियां मिली हैं। कई जानवरों पर काटने के निशान से अंदाजा है कि लोग उन्हें खाते थे। ठीक है, गाय, बैल, भैंस, बकरी, भेड़, कुत्ता, घोड़ा, गधा, सुअर, सांभर जो है, चितकबरा हिरण, कृष्ण मृग, खहरा, नेवला, चिड़िया, घड़ियाल, कछुआ, केकड़ा, मछली की हड्डियां पाई गई हैं। ऐसे साक्ष्य मिले हैं कि बेर, आंवला, जामुन, खजूर और कई तरह की रस भरियां एकत्र की जाती थीं। इसका मतलब है कि इस काल में लोग इन सब चीज़ों का इस्तेमाल करते थे दक्षिण भारत के इनाम गांव में, जो महाराष्ट्र में स्थित है। यहाँ लिखा है, इस प्रमाण के आधार पर इनाम गांव के लोगों के काम धंधों की एक सूची बनाई थी। बच्चों का एक होमवर्क है, इसको आप याद रखना। ठीक है, तो इस चैप्टर में हमने जो है वैदिक काल के बारे में बहुत कुछ पढ़ा। अगले चैप्टर में हम वैदिक काल के बारे में और डिटेल में पढ़ेंगे कि उस काल के लोग कैसे थे, उनका काम कैसा था, राजा का क्या काम थे, सभा क्या है, समिति क्या है, इस सब चीज़ों के बारे में हम अगले चैप्टर में पढ़ेंगे। तो इस पार्ट में दो चैप्टर को मैंने बताया है। किसी क्वेश्चन में कोई डाउट होता है कमेंट करके जरूर पूछेगा। वीडियो को पूरा देखिएगा, जो है अच्छे से देखिएगा और जो है सारे क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत अच्छे से बताया गया है और आपका बहुत बेसिक मजबूत हो जाएगा। ठीक है, आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे इस तरह क्लास के नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। और आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इसको शेयर भी कीजिएगा अपने दोस्तों से, इन जो लोग तैयारी शुरू किए हैं, जो है जिनका बेसिक मजबूत हो जाए। ठीक है, ओके, थैंक यू।